हलो स्टुडेंट्स अभी हमने टैली मार्किंग सीखा है इससे पहले वाले वीडियो में कि टैली मार्किंग कितने तक होती और कैसे राइट करते हैं यह आपकी टैली मार्किंग है अब हम इससे रिलेटिड कोश्चन करेंगे सो फर्स्ट कोशन है आपका पेज नंबर 161 पे फरहान आस्क के इस फ्रेंड्स अबाउट देर च्वाइस उसने अपने फ्रेंड से न च्वाइस पूछी स्नैक्स में वो क्या प्रेफर करेंगे उसके बलडे पे तो यह जो च्वाइस दे रखी है उसके फ्रेंड की इसने इत सब्सक्राइब आपको इसको अरेंज करना है टेली मार्किंग मे और नंबर ऑफ्रेंड राइट करने है तो पहले हम पहला फिस्ट लेते हैं पीजा अब हम इसमें काउंट करेंगे कि पीजा कितने फ्रेंड को पसंद है तो यह जाएगा one mark कर लिया हमने फिर और देफें इ और देखिए पीजा कहीं लिखा है त्री त्री और यहां भी क्या लिखा हुआ है पीजा डन और एक्स्ट देखते हैं इस रो में भी है पीजा हमने सारा चेक कर लिया है हमने सारे पीजा को क्या कर लिया है मांक कर लिया है अब हम count कर लेते हैं, क्या है, 1, 2, 3, 4, 5, कितने friends ने pizza बोला है, 5, अब हम यहाँ क्या करेंगे, पहले आपको telly marking में 5 लिखना है, telly marking में 5 हम कैसे लिखते हैं, 1, 2, 3, 4, और 5 के लिए यह slanting line, 5 लिख दिया, अब यहाँ हम numbers में write कर देंगे, number of friends, 5, done, burger, burger कितने friends को पसंद है यह रहा, burger हम burger के उपर star बना देते हैं, यह भी burger है, यह भी burger, आप pasta, यहाँ भी burger आ गया, star बना दिया, इसके बाद french fries पास्ता यहाँ, burger, फिर star बना दिया, फिर यह ओजाएगा pasta, फिर यह भी burger है, फिर pasta, french fries, फिर burger, complete हो गया, अब हम count कर लेते हैं, कितने इस्टार है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह कितने है, 6, अब हम यहाँ, tally marking में, burger में कितने लिखेंगे, 6, तो कैसे होगा, 1, 2, 3, 4, 5, और यह 1, 6, we write here, 6, next है पास्ता, pasta count कर लेते हैं, कितने हैं, pasta पे हम circle ऐसे बना देते हैं, 1, यह भी pasta है, done, यह भी pasta है, इस रो में ये रहा पास्ता ये भी पास्ता यहां भी पास्ता ये रहा पास्ता इसका मतलब बहुत जादा बच्चों को पसंद है French प्राइस ये रहा पास्ता हमने कर लिया अब हम सरकल काउंट कर लेते हैं कितने हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, कितने हैं? 8, so we write here 8, कैसे करेंगे? Again 5 में 3 add करके, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, we write here 8, अब है french fries, आप ये देखो हमने बाकी सब पे circle कुछ की, अब हम direct count कर सकते हैं, french fries, tick mark लगा देते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, कितने हैं? 6, हम tick mark count कर लेते हैं, दुबारा 1, 2, 3, 4, 5, and 6, कितने हैं? 6, again हम 6 करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, और 1, 6, we write here 6, ये हमने अपना टैली मार्किंग वाला table ready कर लिया, अब इससे related questions करते हैं, which is the most favorite snack? सबसे favorite snack कौन से है? सबसे ज़्यादा क्या पसंद किया है? पास्ता, we write here पास्ता, क्योंकि 8 friends ने क्या बोला है कि उनको क्या खाना है, इसके बर्डे पे पास्ता खाना है, तो सबसे ज़्यादा favorite क्या हुआ? पास्ता, how many friends have, ask for french fries, french fries कितने friends ने बोला है, six ने, we write here, six friends, done, last है, which is more preferred, pizza और burger, pizza और burger में से सबसे ज़्यादा क्या पसंद किया गया है, देखे, pizza five friends ने बोला है, और burger six friends ने बोला है, तो answer क्या हो जाएगा, burger, क्योंकि burger की strength ज़्यादा है, so we write here, burger, done, now question number two, अब यह है, the children of a locality gave their preference of different activities for summer camp, summer camp के लिए बच्चों ने वोट डाले हैं, कि उनको क्या पसंद है, ठीक है, और यह एक star का मतलब है, four votes, जहाँ पर एक star बना हुआ है, यानि यहाँ पर four children ने वोट किया है, एक star का मतलब है four votes, ठीक है, अब इससे related हम करते हैं, swimming के लिए कितने votes हैं, one, two, three, four, five, five stars है, ठीक है, horse riding के लिए कितने star है, one, two, three, four, four है, और yoga के लिए one, यानि सबसे कम योगा, अब इससे related question करते है, how many children voted for swimming, swimming के लिए कितने बच्चों ने वोट किया है, one, two, three, four, five, five star बने हुए हैं, और एक star का मतलब है four, यानि five multiply by four is equal to twenty children, यानि twenty जो children है, उन्होंने किसको वोट किया है, swimming को, horse riding को कितना किया है, count करो, one, two, three, four, four ने, और एक star का मतलब किया है, four, यानि four fours है, sixteen children, done, अब आ गई, which is the least preference activity, कौन से activity है, जो सबसे ज़्यादा कम पसंद की गई है, क्या है, yoga, कितने बच्चों ने किया, only four students ने, तो सबसे कम किया, yoga, यह आपका answer complete हो गया, इसी से related आपको क्या बनाना है, यह table भी बनानी है, तो हम यहाँ पर पहले क्या लिख लेंगे, swimming, horse riding, yoga, यह मैंने write कर लिया है, अब हम telemark करते हैं, swimming कितने बच्चों को पसंद है, twenty, तो कितने numbers of vote हैं यहाँ पर, twenty, तो अब हम twenty के लिए क्या करेंगे, one, two, three, four, five, one, two, three, four, five, यह तो हो गया ten, five और बनाएंगे, यह हो गया fifteen, और five हमने और बनाया, यह क्या हो गया, twenty, next होर्स राइडिंग कितनी student को पसंद है, sixteen students को होर्स राइडिंग पसंद है, तो sixteen कैसे करेंगे, one, two, three, four, and five, one, two, three, four, and five, ten हो गया, five हम और बनाते हैं, तो कितना हो जाएगा, fifteen, fifteen में one एडिंग कर दिया है, क्या हो गया, sixteen, योगा कितने student को पसंद है, only four, तो यह हो जाएगा, one, two, three, four हो गया, now last question number three, यह ना, गौरफ के friends से पूछा गया है, कि उनको कौन सी game पसंद है, तो football कितने friends ने बोला, one, two, three, four, five, six friends को क्या पसंद है, football, cricket, four friends को पसंद है, और car racing, five friends को पसंद है, अब इसी से related हमें start करना है, cricket, tally marking, कितने को cricket पसंद है, four, तो यहाँ क्या हो जाएगा, four, और हम four tally mark में भी write कर देते हैं, यह होगा आपका four, football कितने को पसंद है, one, two, three, four, five, six, six को पसंद है, one, two, three, four, five and six, we write here six, car racing कितने को पसंद है, five को, तो यह हमने यहाँ पे five tally marking में भी कर दिया, और numbers में भी कर दिया, five, which is the most preferred game, सबसे जादा पसंद किया हुआ game कौन से ह यानि सबसे जादा बच्चों ने किसका नाम लिया है, football का लिया है, कि उन्हें वो पसंद है, least यानि कम, सबसे कम पसंद वाला game कौन से है, cricket, कितने ने, सिरफ four student नहीं बोला है, तो सबसे कम किसको पसंद कर रहे हैं, cricket को, और सबसे जादा किसको पसंद किया है, football को, how many friends like cricket कितने friends को cricket पसंद है, four, आप यहाँ write कर देंगे, four friends, done, complete, so आज आपका homework रहेगा, यह three questions आप अपने book के अंदर करेंगे, और tally marking के one, two, tally marking अपनी fair notebook में करेंगे, thank you